नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप सेवन Best Laptops की, जो कि आप खरीद सकते हैं चालीस हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में। बेसिकली ये वीडियो होने वाला है तीस से चालीस हज़ार रुपये के बीच के laptops का, और अगर आपका भी बजट है दोस्तों यही तीस से चालीस हज़ार रुपये, तो मुझे लगता है कि आपके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है और आप अपने लिए एक Best laptop चूज़ कर सकते हैं। तो चलिए, अगर आप भी जाना चाहते हैं दोस्तों तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। अब दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि अगर आपका बजट पच्चीस से तीस हज़ार रुपये है तो मुझे लगता है कि आपको थोड़ा सा बजट बढ़ा लेना चाहिए, आपको तीस हज़ार से ऊपर स्पेंड करना चाहिए, क्योंकि तीस हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में आपको बहुत ही लो प्रोसेसर देखने को मिलेंगे, एथलॉन वाले या फिर कुछ और प्रोसेसर देखने को मिलते हैं जिन पे आप बहुत ज़्यादा हैवी टास्क नहीं कर सकते हैं। इनफैक्ट बहुत ही जो नॉर्मल टास्क होते हैं वही आप उनमें परफॉर्म कर सकते हैं। इसलिए मैं चाहता हूं कि आप अपना बजट थोड़ा सा एक्सटेंड करें और तीस हज़ार से लेकर बत्तीस तैंतीस हज़ार रुपये लेके जाएं तो आपको एक बहुत ही बढ़िया laptop देखने को मिल जाएंगे। वहाँ पे आप अच्छी gaming भी कर सकते हैं, बहुत पावरफुल तो नहीं लेकिन ठीक ठाक सी gaming कर सकते हैं। इसके अलावा video editing और काफ़ी सारे काम आप और भी कर सकते हैं। तो आपको अपने बजट को तीस से बत्तीस तैंतीस हज़ार रुपये तक ले जाना होगा एक अच्छे laptop के लिए। और हाँ दोस्तों, जिन भी laptops की हम बात कर रहे हैं इन सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ पर जाके आप चेक कर सकते हैं कि करंट प्राइसिंग क्या है और उन पर ऑफर क्या चल रहा है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं नंबर सेवन के साथ। और दोस्तों नंबर सेवन पे हमें देखने को मिलता है Asus की तरफ से ASUS VivoBook 14, जिसका करंट प्राइसिंग है दोस्तों बत्तीस हज़ार चार सौ नब्बे रुपये। और दोस्तों ये one of the best laptop है अराउंड तीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में। इसलिए मैं आपको कह रहा था कि अगर आपका बजट पच्चीस से तीस हज़ार रुपये भी है तो भी आपको इंक्रीज करके यहाँ तक ले जाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये हमें मिलता है AMD Ryzen 3 के साथ में, जो कि एक बहुत ही पावरफुल चिपसेट है। प्राइस के हिसाब से आप अच्छी एडिटिंग कर पाएंगे, अच्छी gaming कर पाएंगे, डेली टास्क आप इजीली परफॉर्म कर पाएंगे, क्योंकि दोस्तों यह laptop में मिल रहा है AMD Ryzen 3 3250U third generation के चिपसेट के साथ में, जिसका बेस क्लॉक स्पीड होता है दोस्तों 2.6 गीगाहर्ट्ज़ और जो मैक्सिमम क्लॉक स्पीड होता है ये है 3.5 गीगाहर्ट्ज़। तो काफ़ी अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर रेडियन वेगा 3 के ग्राफिक्स आपको इंटीग्रेट देखने को मिलेंगे। तो परफॉर्मेंस, चाहे हम video editing की बात कर रहे हैं, gaming की बात कर रहे हैं या फिर किसी और जनरल टास्क की बात कर रहे हैं, परफॉर्मेंस हमें यहाँ पर अच्छा देखने को मिलने वाला है। वैसे दोस्तों आपको बता दूं कि ये विंडोज़ 10 के इनबिल्ट वर्जन के साथ में आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों डिस्प्ले भी काफ़ी अच्छा है, ये आपको मिलता है 15.6 इंच के एक बड़े डिस्प्ले के साथ में, जहाँ पे फुल एच डी के रेजोल्यूशन दिए गए हैं। और दोस्तों ये एंटी ग्लेयर डिस्प्ले है। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों यहाँ पे कीबोर्ड की, तो फुल साइज कीबोर्ड आपको मिलेगा नम पैड के साथ में। अगर हम बात कर रहे हैं दोस्तों विंडोज़ 10 की, तो ये भी आपको इनबिल्ट देखने को मिलेगा। इसके अलावा एम एस ऑफिस 19 भी आपको इनबिल्ट ही यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। रैम दोस्तों यहाँ पर हमें मिलता है चार जी बी का, जिसको अगर आप चाहें तो एक्सटेंड भी कर सकते हैं, और इसमें दो सौ छप्पन जी बी का एस एस डी भी दिया गया है।
और हाँ, यहाँ पर हमें सिक्योरिटी के लिए फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल जाता है। तो एक कंप्लीट पैकेज आपको मिलता है दोस्तों बत्तीस हज़ार चार सौ नब्बे रुपये की प्राइस में। मुझे तो ये laptop काफ़ी ज़्यादा पसंद है दोस्तों इस प्राइस के हिसाब से। तो अगर आपका बजट लगभग तीस हज़ार रुपये भी है तो भी आप इस laptop को कंसिडर कर सकते हैं। और ये laptop आता है दोस्तों हमारे लिस्ट में नंबर सेवन पर। नंबर सिक्स की बात करते हैं दोस्तों, तो ये आता है लेनोवो की तरफ से। यहाँ पे दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ Lenovo IdeaPad 3 की, जिसका करंट प्राइसिंग है उनतालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। दोस्तों आपको बता दूं कि ये आपको मिलता है Intel i three eleven generation के प्रोसेसर के साथ में, जिसका बेस क्लॉक स्पीड है दोस्तों थ्री पॉइंट जीरो गीगाहर्ट्ज़ और ये maximum clock speed four point one gigahertz तक जा सकता है। इसमें दोस्तों आठ जीबी का रैम आपको देखने को मिलता है, चार प्लस चार जीबी के दोनों स्लॉट में, लेकिन अगर आप चाहें तो इसको एक्सटेंड कर सकते हैं up to twelve G B RAM तक। टू फिफ्टी सिक्स जीबी का यहाँ पे एस एस डी दिया गया है। इसमें भी आपको 15.6 इंचेस का एक बड़ा सा डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है। ये एक फुल एच डी डिस्प्ले है और यहाँ पे भी फुल साइज कीपैड देखने को मिल रहा है नम पैड के साथ में। और हाँ दोस्तों, क्योंकि ये थिन सीरीज का laptop है तो ये काफ़ी लाइट वेट है, 1.65 केजी के वेट के साथ में आपको ये देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा दोस्तों विंडोज़ 11 और एम एस ऑफिस 21 आपको इनबिल्ट यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। इस laptop की एक और खासियत है कि ये रैपिड चार्जिंग को सपोर्ट करता है, तो laptop 80% तक चार्ज हो जाएगा सिर्फ एक घंटे में। और हाँ, यहाँ पर हमें दो साल का ऑन साइट वारंटी भी देखने को मिल रहा है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग laptop है दोस्तों, काफ़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पर आपको स्पेसिफिकेशन दिए हैं। इनफैक्ट अगर मैं बात करता हूँ इसके डिज़ाइन की, तो वो भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। और स्पेशली अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों इसके आर्टिक ग्रे कलर की, तो ये मैट फिनिश के साथ में आपको देखने को मिलता है। तो हाँ, डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है laptop का और स्पेसिफिकेशन तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो हाँ, लगभग चालीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग है दोस्तों, ये one of the best laptop है और इसलिए ये आता है हमारे लिस्ट में नंबर सिक्स पर। नंबर फाइव की बात करते हैं दोस्तों, तो ये आता है एचपी की तरफ से और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं एच पी फिफ्टीन की, जिसका करंट प्राइसिंग है दोस्तों अड़तीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। और दोस्तों ये laptop हमें मिलता है A M D Ryzen three three two five zero U processor के साथ में, जिसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया एसुस के वीवो फोर्टीन में। यहाँ पर हमें आठ जी बी का रैम देखने को मिलता है, दो सौ छप्पन जी बी का एस एस डी दिया गया है। रैम को अगर आप चाहें तो एक्सटेंड कर सकते हैं। इसमें भी आपको 15.6 इंचेस का स्क्रीन साइज देखने को मिलेगा, एक बड़ा डिस्प्ले देखने को मिल रहा है और ये भी हमें फुल साइज कीपैड के साथ में देखने को मिल रहा है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर भी आपको रेडियन वेगा थ्री के ग्राफिक्स इंटीग्रेटेड देखने को मिल रहे हैं। अगर मैं बात कर रहा हूँ विंडोज़ की, तो यहाँ पे विंडोज़ इलेवन आपको इनबिल्ट देखने को मिलेगा और हाँ, यहाँ पर एम एस ऑफिस भी दिया गया है। वेट है दोस्तों इसका 1.69 केजी, तो ये भी काफ़ी अच्छा खासा laptop है दोस्तों। हालांकि थोड़ा सा टाइम हो चुका है इसको लॉन्च हुए, लेकिन इसके जो रिजल्ट्स हैं, इसके जो रिव्यूज़ हैं दोस्तों, वो काफ़ी अच्छे हमको देखने को मिलते हैं और इसीलिए दोस्तों ये आता है हमारे लिस्ट में नंबर पाँच पर। नंबर फोर है दोस्तों एसुस की तरफ से और यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ ASUS VivoBook 14 की। 2021 वाला मॉडल है दोस्तों ये और इसका करंट प्राइसिंग है दोस्तों उनतालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। और क्योंकि ये दोस्तों VivoBook 14 है, इसका मतलब ये आपको 14 इंचेस के स्क्रीन साइज के साथ में देखने को मिलेगा, जहाँ पे फुल एच डी रेजोल्यूशन हमको देखने को मिलते हैं। ये भी दोस्तों एक एंटी ग्लेयर डिस्प्ले है और अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे परफॉर्मेंस की, तो ये हमें काफ़ी अच्छी देखने को मिलने वाली है, क्योंकि ये आता है इंटेल के आई थ्री इलेवन जनरेशन के प्रोसेसर के साथ में। इसमें भी हमें इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। एट जी बी का रैम है जिसको भी आप एक्सटेंड कर सकते हैं। टू फिफ्टी सिक्स जी बी का एस एस डी हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है।
और अगर मैं बात करता हूँ विंडोज़ की, तो विंडोज़ 11 आपको इनबिल्ट देखने को मिलेगा और जो एम एस ऑफिस 2021 है ये भी हमें यहाँ पर इनबिल्ट देखने को मिल रहा है। दोस्तों ये भी एक थिन laptop है, लाइट वेट laptop है और इसीलिए इसका जो वेट है वो भी काफ़ी कम है, सिर्फ 1.6 केजी के वेट के साथ में आपको ये देखने को मिलता है। तो इसका डिज़ाइन भी अच्छा है और सिक्योरिटी के लिए यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर भी हमें देखने को मिल जाता है। तो डिज़ाइन अच्छा है दोस्तों, स्पेसिफिकेशन अच्छी है और एसस का ब्रांड दोस्तों हम जानते हैं laptop में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। चालीस हज़ार रुपये की प्राइस की रेंज में आपको एक बहुत ही बढ़िया laptop देखने को मिल रहा है। तो अगर आपका बजट लगभग चालीस हज़ार रुपये है दोस्तों तो आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। नंबर थ्री की बात करते हैं दोस्तों, तो ये आता है एचपी की तरफ से। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं एच पी फोर्टीन एस की। ये आपको मिलता है फोर्टीन इंच की स्क्रीन साइज़ के साथ में। परफॉर्मेंस आपको पावरफुल देखने को मिलने वाली है यहाँ पर, क्योंकि ये आता है इंटेल के आई थ्री इलेवन जनरेशन के प्रोसेसर के साथ में। इसमें भी आपको आठ जी बी का रैम देखने को मिलने वाला है दोस्तों, दो सौ छप्पन जी बी का एस एस डी यहाँ पे भी दिया गया है। यहाँ पे आपको जो कीपैड है उसका साइज़ छोटा देखने को मिलेगा, क्योंकि ये आपको फोर्टीन इंचेस की स्क्रीन साइज़ के साथ में देखने को मिल रहा है। वैसे दोस्तों यहाँ पर भी आपको फुल एच डी के रेजोल्यूशन देखने को मिल जाते हैं। ये भी एक एंटी ग्लेयर डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों ultra H D graphics integrate दिए गए हैं, विंडोज़ 11 हमें इनबिल्ट देखने को मिल जाता है और एम एस ऑफिस भी यहाँ पर आपको इनबिल्ट ही देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट दोस्तों ये अमेजन के अलेक्सा के साथ में भी आपको देखने को मिलेगा। और हाँ, अगर मैं बात करता हूँ इसके वेट की, तो ये काफ़ी कम है दोस्तों, 1.46 केजी के वेट के साथ में आपको मिलेगा, मतलब ये काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है दोस्तों। और हाँ, क्योंकि ये फोर्टीन इंचेस के स्क्रीन साइज़ के साथ में आता है तो यहाँ पर हमें फुल साइज़ कीपैड देखने को नहीं मिलता है। लेकिन हाँ, काफ़ी अच्छा खासा laptop है दोस्तों एचपी की तरफ से। इसका करंट प्राइसिंग है चालीस हज़ार नौ सौ रुपये। नंबर टू की बात करते हैं दोस्तों, तो ये आता है डेल की तरफ से और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं Dell New 15 की, जो कि इंस्पायरन सीरीज़ में आता है दोस्तों, इंस्पायरन थ्री फाइव डबल वन। इसका प्राइसिंग लगभग चालीस हज़ार रुपये के आसपास आपको देखने को मिलेगा। और दोस्तों ये laptop भी हमें मिलता है इंटेल के आई थ्री इलेवन जनरेशन के प्रोसेसर के साथ में। एट जी बी का रैम यहाँ पे भी दिया गया है, दो सौ छप्पन जी बी का एस एस डी यहाँ पे भी दिया गया है। इसमें भी स्क्रीन साइज आपको 15.6 इंचेस का देखने को मिलने वाला है और ये भी एक full H D anti glare display आपको देखने को मिल रहा है। इसके अलावा दोस्तों विंडोज़ 10 यहाँ पे इनबिल्ट दिया गया है, एम एस ऑफिस भी आपको यहाँ पे इनबिल्ट देखने को मिल जाएगा। वेट दोस्तों इसका हम थोड़ा सा हैवियर साइड कहेंगे, क्योंकि ये आता है 1.8 केजी की वेट के साथ में, तो थोड़ा सा भारी laptop हो जाएगा। हालांकि इसके रिव्यूज़ दोस्तों काफ़ी अच्छे हैं और इसीलिए हमने इसको सेलेक्ट किया है। और दोस्तों यहाँ पे हम बात कर रहे थे Dell New 15 की, जो कि आपको मिलता है लगभग चालीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में और ये आता है हमारे लिस्ट में नंबर दो की पोजीशन पर। और फाइनली दोस्तों अगर हम बात कर रहे हैं नंबर वन की, तो ये आता है फिर से एचपी की तरफ से और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं एचपी के लेटेस्ट एच पी फिफ्टीन एस की, जिसका करंट प्राइसिंग थोड़ा सा ज़्यादा है दोस्तों, चालीस हज़ार रुपये से लगभग चौवालीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में आपको ये देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों ये one of the best laptop है इस प्राइस में, क्योंकि ये हमें दिया गया है इंटेल के आई थ्री इलेवन जनरेशन के प्रोसेसर के साथ में, जहाँ पे आठ जी बी का आपको रैम मिलता है। अगर आप चाहें तो इसको बढ़ा सकते हैं, एक्सटेंड कर सकते हैं सिक्सटीन जी बी तक, और इसमें आपको पाँच सौ बारह जी बी का एस एस डी देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर माइक्रो एज डिस्प्ले का यूज़ किया गया है, हालांकि ये एच डी रेजोल्यूशन के साथ में आपको देखने को मिलता है। अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर दोस्तों विंडोज़ की, तो विंडोज़ 11 आपको इनबिल्ट देखने को मिलेगा और एम एस ऑफिस 2021 भी हमें इनबिल्ट देखने को मिलने वाला है। इस laptop का दोस्तों डिज़ाइन तो काफ़ी अच्छा है, लेकिन हाँ अगर मैं बात कर रहा हूँ वेट की, तो ये कंपेरेटिवली थोड़ा सा ज़्यादा है, वन पॉइंट सेवन फाइव के जी की वेट के साथ में आपको ये देखने को मिलता है। वैसे ओवरऑल दोस्तों एक काफ़ी अच्छा laptop है। इसका जो प्राइसिंग है अभी लगभग चौवालीस हज़ार रुपये आ रहा है, लेकिन काफ़ी बार मैंने दोस्तों इसको चेक किया है, ये लगभग हमें चालीस हज़ार, इकतालीस हज़ार, बयालीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में भी देखने को मिल जाता है। तो आप चेक करते रहिएगा, अगर आपको ये लगभग चालीस इकतालीस हज़ार रुपये की प्राइस में मिलता है दोस्तों किसी ऑफर को लगा के, किसी डिस्काउंट को लगा के, तो आप इसे दोस्तों ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं। लिंक आपको मिलेंगे सबके नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर जाके आप चेक कर सकते हैं कि इनकी करंट प्राइसिंग क्या चल रही है। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये थे टॉप सेवन Best laptop जो कि आप खरीद सकते हैं चालीस हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में। मुझे उम्मीद है दोस्तों ये आपको वीडियो पसंद आया होगा। लिंक आपको मिलेंगे नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बस यही था आज की इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे ही वीडियो और देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें और आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।